हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी जो वीडियो है ये है STATISTICS रिवीजन वीडियो क्लास टेंथ के लिए, और इसके अंदर हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है MEAN, MODE और MEDIAN, राइट। तो सबसे पहले हम MEAN को डिस्कस करते हैं। MEAN, now MEAN का जो सबसे पहला MEAN, टोटल MEAN निकालने के हमारे पास तीन मेथड्स हैं, राइट। तो पहला है direct method. Direct method, now suppose मेरे पास क्लास इंटरवल्स दिए हुए हैं, it is 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40 and 40 to 50, और इसकी मुझे फ्रीक्वेंसीज दी हुई हैं 1 2 4 2 1, राइट। तो डायरेक्ट मेथड के हिसाब से जो MEAN का फॉर्मूला है it is sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई। ये सिग्मा का मतलब होता है सम, तो यानी कि sum of all the sigma F I का मतलब जो एफ आईज हैं उन सब का सम, यानी कि ये, और sigma F I D I means एक और कॉलम बना लें F I into D I करके और उसका सम निकालें फिर, ठीक है जी। तो हम क्या करें इसमें, अब हमने क्या किया, sigma F I D I के लिए हमें जरूरी है कि सबसे पहले हम डी आई निकालें, sorry sigma F I X I, तो हम इसके लिए एक्स आई निकालें। अब एक्स आई क्या है, it is mid value. Mid value किसकी, mid value of class interval, right. तो क्लास इंटरवल की मिड वैल्यू कैसे निकालते हैं, अब 0 प्लस 10 यानी कि 10, 10 डिवाइडेड बाय 2 is 5, फिर 10 प्लस 20 30, 30 डिवाइडेड बाय 2 is 15, और क्योंकि सारे जो डिफरेंसेस हैं वो 10 10 के हैं तो इसमें भी 10 10 के आएंगे, तो 5 और 10 15, 15 और 10 25, 25 और 10 35, 35 और 10 45। तो इस तरह से इसका हमने एक्स आई निकाल लिया। अब हमें निकालना है sigma F I X I, right. फिर इसका हम निकालेंगे sum. Now F I into X I means this into this, तो 1 5 the 5, 15 to the 30, 25 4 the 100, 35 to the 70, 45 1 the 45, और टोटल इसका करें तो 5 और 5 10, 4 4 8 7 15 और 250।
राइट जी। और इधर हमने करा तो तीन और चार सात, तो दो नौ और एक दस। तो MEAN का फॉर्मूला क्या है? Sigma F I X I upon में सिग्मा एफ आई। तो it is equal to two fifty upon में ten is equal to twenty five. ये इसका MEAN आ गया हमारे पास, राइट। दूसरा जो मेथड है ये है डायरेक्ट मेथड। अब दूसरा मेथड जो है उसको हम कहते हैं शॉर्टकट मेथड या assumed mean method. Shortcut method या फिर एज्यूम्ड MEAN मेथड, राइट। तो इसमें क्या है, अब सपोज सेम क्वेश्चन हम यही वाला लेते हैं। Now C I zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty और फोर्टी टू फिफ्टी, और एफ आई दिया हुआ है इसका वन टू फोर टू वन। चलो इसका टोटल भी कर लेते हैं पहले ही, क्योंकि हमने कर ही लिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है जी। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले तो जैसे उसमें एक्स आई निकाला था, इसमें भी एक्स आई, वो इसका मिड वैल्यू यानी कि five, fifteen, twenty five, thirty five, forty five. अब इसके बाद हमें क्या करना है, एक नया निकालना है डी आई, क्योंकि इसका जो फॉर्मूला है MEAN का इस शॉर्टकट मेथड से या एज्यूम MEAN मेथड से, वो फॉर्मूला है A plus sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई, राइट। ये इसका फॉर्मूला है। नाउ इसके लिए जो डी आई है, डी आई क्या है, it is X I minus A, right, X I minus A, और फिर उसके बाद हम एक लगाएंगे और F I D I. Now X I minus A का मतलब हो गया कि अब आपको यहां पे पहले तो ए निकालना है। तो ए हम क्या करते हैं दोस्तों, इसके अंदर से ये जो है एक्स आई, इसके अंदर से कोई भी नंबर ले लीजिए, it will give you D I, ठीक है ना। किसी को भी लिया है तो हम इसको MEAN, एज्यूम MEAN कर लेते हैं। नाउ अगर आपको सपोज, अच्छा तो ये होता है कि अगर हम बीच वाला नंबर कोई लेते हैं तो उसमें कैलकुलेशंस इजी हो जाती हैं, but suppose you are afraid of plus minus calculations, तो आप क्या करो, इसका जो पहला नंबर है उसको ए लो। तो let A is equal to, मैं पहला नंबर ले रहा हूं, आप दुनिया का कोई भी नंबर ले सकते हैं, आंसर ठीक आएगा बिल्कुल। तो अब क्योंकि ये एक्स आई माइनस ए है, ठीक है जी, तो यहां से शुरू होगा जीरो, ये टेन, ये ट्वेंटी, थर्टी और forty. Now F I into D I means this into this, one into zero is zero, two ten the twenty, twenty four the eighty, thirty two the sixty और फोर्टी वन द फोर्टी। टोटल हो गया, क्योंकि इसका टोटल भी चाहिए, तो ये हो गया जीरो, टेन और टेन 20। तो अगर इसके अंदर हम वैल्यूज भरें, नाउ ए, ए था हमारा 5 plus sigma F I D I is 20 upon में 10, तो ये 10 यानी कि ये हो गया 5 प्लस 20 विच इज 25, और यही हमारा आंसर इधर भी था, ये इधर भी आ गया, राइट। तो ये दो फॉर्मूले हैं MEAN निकालने के, ठीक है जी। अब MEAN निकालने का इसको नोट कर लीजिए आप पॉज करके। MEAN निकालने का तीसरा फॉर्मूला इसके बाद हम करने लगे, वो है step deviation method. Now step deviation method क्या है, वो एक स्टेप और आगे चला जाता है। Step deviation method, now step deviation method के हिसाब से जो MEAN है उसका फॉर्मूला है A plus sigma F I U I upon में sigma F I into H, right. तो अगर मान लो कि हमारे पास जो क्वेश्चन था, हम वही वाला पुराने वाला क्वेश्चन लें अगर अपना, which is 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, right. और एफ आई इसका दिया हुआ था हमें 1 2 4 2 1, टोटल इसका हमने किया था उस वक्त 10। नाउ इसको बिल्कुल वैसे ही शुरू करेंगे जहां जैसे हमने वो शुरू किया था। सबसे पहले एक्स आई, एक्स आई क्या है, मिड वैल्यू इसकी, तो 5 10 प्लस 30, 10 प्लस 20 30, 30 डिवाइडेड बाय 2 is 15। ऐसे मैंने कहा था कि अगर यहाँ 10 10 का डिफरेंस हो तो यहाँ भी 10 10 का डिफरेंस होगा, तो 15 और 10 25, 25 और 10 35, 35 और 10 45। उसके बाद से बिल्कुल सेम वैसे ही हमने अब एज्यूम MEAN जैसे लिया था उसमें, इसमें भी सेम वैसे ही एज्यूम करेंगे। और मैंने कहा था कि अगर आप प्लस माइनस के साइन से बचना चाहते हैं तो जो पहला नंबर है उसी को ही एज्यूम MEAN कर लें। Let A is equal to 5, तो इससे क्या आएगा, अब हमारा डी आई आ जाएगा which is equal to X I minus A, right. तो 5 माइनस 5 0, 15 माइनस 5 10, फिर 20, फिर 30, फिर 40, राइट। अब क्या करना है हमें, इसके बाद हमें यू आई निकालना है। ना ये यू आई क्या चीज है भाई, यू आई जो है it is equal to D I upon में एच। तो ये एच क्या है, एच इज क्लास साइज। यहां पे क्योंकि 10 10 का क्लास का साइज है तो एच आ गया 10। तो यानी कि अब हमारे पास जो ये आया है डी आई, इसको 10 से डिवाइड करते जाएंगे। जब 10 से डिवाइड करेंगे, 0 divided by 10 is 0, 10 divided by 10 is 1, 20 divided by 10 is 2, 30 divided by 10 is 3, 40 divided by 10 is 4। तो एफ आई यू आई, राइट।
अब एफ आई यू आई, तो एफ आई यू आई के लिए क्या है, यू आई ये रहा, एफ आई ये रहा, वन जीरो द zero, two one the two, four to the eight, two three the six और वन फोर द फोर। टोटल इसका भी हमें चाहिए, कितना हो जाएगा ये, आठ और दो दस, दस और छः सोलह, चार बीस। तो therefore mean is equal to now A is five plus sigma F I U I which is twenty upon में F I sigma which is ten into H which is ten. तो ये टेन से टेन कट गया, आंसर आ गया five plus twenty, it is equal to twenty five. आप MEAN मेथड कोई भी लगा लें, आंसर उसमें सेम ही आने वाला है। तो आप इसको वीडियो को पॉज करके ये कर लें, ठीक है जी। इसके बाद आता है हमारे पास, हमने कर लिया MEAN के अब तीनों पार्ट्स कर लिए, उसके बाद अब हम करेंगे इसके अंदर MODE और फिर MEDIAN करेंगे, राइट। Now MODE के लिए भी सपोज हम यही वाला क्वेश्चन लेते हैं, सी आई और एफ आई। Now MODE जो है, MODE के लिए जरूरी है कि हम सबसे पहले मॉडल क्लास ढूंढें। MODE का जो फॉर्मूला है वो है L one plus F one minus F zero upon में two F one minus F zero minus F two into H, ठीक है जी। नाउ ये एफ वन एफ जीरो क्या है, जो सबसे बड़ी क्लास है, जो जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे बड़ी है, राइट, that is F one, यानी कि फोर जो है वो एफ वन है। फोर से जो पहले वाली क्लास की फ्रीक्वेंसी है वो एफ जीरो है, और जो फोर के बाद वाली क्लास है वो है एफ टू, ठीक है जी। एक तो इसमें ये आ गया, अब आपका इतना हिस्सा आ गया। और इसके लिए एल वन के लिए जरूरी है कि हम पहले मॉडल क्लास निकालें। मॉडल क्लास निकालने का क्या तरीका है, जो सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी वाली क्लास है, तो हम यहां लिखें because four is the highest frequency, जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाली क्लास है वही आपकी मॉडल क्लास है। Therefore twenty to thirty is the modal class. अब कई बार क्या होता है, एक एक नंबर के क्वेश्चन यही आ जाते हैं आपके कि भाई मॉडल क्लास निकालो, तो अब वो आप क्या करोगे, बस इतना करके और ये निकाल दोगे, जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है वो ले लिया और उसके बाद जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाली जो क्लास है that is your modal class, ठीक है जी। तो अब आपने ये निकाल लिया। दूसरा आपको एच चाहिए इसमें। नाउ इसके अंदर दो चीजें थी, एक तो है जो एल वन है, एल वन क्या है, मॉडल क्लास की जो लोअर लिमिट है which is two twenty, twenty to thirty है, तो मॉडल क्लास की लोअर लिमिट क्या होगी, ट्वेंटी। दूसरा आपको एच चाहिए जो कि है क्लास साइज, तो वो टेन टेन का ही है, तो वो चलेगा इसके अंदर। अब हम क्या करें, सारी वैल्यूज इसमें भर दें, तो MODE जो है, MODE is equal to formula ये रहा आपका, राइट। तो mode is equal to L one यानी कि 20 plus F one which is 4 minus F O which is 2 upon में 2 इंटू फोर माइनस टू, और एफ टू भी 2 ही है यहाँ पे, तो minus two into H is 10। तो ये आ गया आपका 20 प्लस फोर माइनस टू, टू अपॉन में four to the eight, eight minus two minus two minus four, eight minus four is four into ten, तो ये टू वन दा टू टू दा और टू फाइव दा, तो आंसर आ गया आपका 20 प्लस फाइव दैट इज 25। तो इस क्लास का जो MODE है वो भी 25 आ गया इस क्वेश्चन, राइट। इसमें आपको स्टूडेंट्स फॉर्मूले अच्छी तरह से याद करने चाहिए लिख लिख के, क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड ही क्वेश्चन है। अगर आपको फॉर्मूला आ जाता है तो आपको क्वेश्चंस भी बड़े इजीली हो जाए, ठीक। तो ये था हमारा MODE, इसको आप पॉज करके नोट कर लीजिए। इसके बाद हम चलते हैं MEDIAN पे। Now MEDIAN के लिए, MEDIAN के लिए भी हम यही वाला ले लेते हैं। ओके जी, now MEDIAN जो है, MEDIAN इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला है L one plus N by two minus C F upon में एफ इंटू एच, राइट जी। ये है MEDIAN का फॉर्मूला। अब सवाल उठता है इसके अंदर हम सबसे पहला काम क्या करें, इसके अंदर हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी के लिए एक अलग से कॉलम बनाना पड़ेगा। C F means cumulative frequency. Cumulative frequency क्या होती है? उस लेवल तक फ्रीक्वेंसी का टोटल। तो 1 है तो इसके सामने 1, 1 और 2 3, 3 और 4 7, 7 और 2 9, 9 और 1 10। नाउ ये दोनों जो है सेम आने चाहिए। अगर सेम है तो इसका मतलब हमारा क्वेश्चन ठीक है। तो क्या है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी? उस लेवल तक की फ्रीक्वेंसी का टोटल 1 है तो 1, 1 और 2 3, 3 यहां तक कर लिया, 3 और 4 7, 7 यहां तक हो गया, 7 और 2 9, 9 यहां तक हो गया, 9 और 1 10। ठीक है जी। तो ये तरीका है इसको सी एफ निकालने का। अब दूसरा इसका काम क्या है, जैसे उसमें हमने मॉडल क्लास निकाली थी, इसमें हमें MEDIAN क्लास निकालनी है। Now MEDIAN क्लास के लिए हम क्या करें, सबसे पहले हम एन बाई टू निकालें। तो ये है हमारा N, sum of the all the frequencies is known as N here. तो हम क्या करें, एन बाई टू निकाल लें यहां पे। एन बाई टू क्या है, यानी कि ten by two is five. Now five से एकदम बड़ा, 5 से एकदम बड़ी जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है उससे पहले ये वाली लाइन डाल दें ऐसे, ठीक है ना भाई। 5 से एकदम बड़ा कौन है, 7, तो 7 से पहले और 3 के बाद ये वाली मैंने लाइन डाल दी, ठीक। और अब ये डिजाइन देखिए, क्या मतलब हुआ इसका? अब देखो इसके अंदर जो ये तो है मेरी median class, therefore 20 to 30 is the median class, ठीक है ना। 5 से एकदम बड़ी जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है उसके सामने वाली जो क्लास है उसको हम कहते हैं मीडियन क्लास, ओके। और ये जो इसके सामने वाली फ्रीक्वेंसी है दिस इज योर एफ, जो ये यहां आएगी, और जिस क्लास की आपने जो है जो, जो आपकी मीडियन क्लास है उससे पहली वाली क्लास की जो सी एफ है दैट इज योर सी एफ जो यहां आएगी, राइट ना। एन बाई टू हमने निकाल ही लिया, और एच आपको पता ही है, एच क्या है, क्लास साइज वो 10 है, ठीक है जी। और एल वन अब क्या आ गया, मीडियन क्लास का लोअर लिमिट यानी कि 20 है यहां पे, तो median is equal to formula यही रहेगा 20 plus now N by two, N by two हमने निकाला था यहां पे 5 minus C F, C F is 3 here, 3 upon में F, F is 4 into H is 10, तो ये क्या हो गया, ये 20 plus two by four into ten, two one the two, two two the four and two five the ten, तो it is 20 plus 5 that is 25, right. तो ये है आपका मीडियन इसके अंदर, ठीक। अब इसको पॉज करके नोट कर लीजिए। अब जैसे हमने मीन MODE MEDIAN निकाले, इसके अंदर लास्ट चीज जो है वो है इन तीनों के बीच का एम्पिरिकल रिलेशनशिप, एम्पिरिकल रिलेशनशिप, राइट। इसके ऊपर एक एक नंबर के क्वेश्चंस आ जाते हैं ना। क्या है एम्पिरिकल रिलेशनशिप? ये मीन MODE MEDIAN तीनों जो central, uh, measures of central tendencies हैं, इनके बीच का रिलेशन है which says that 3 median is equal to mode plus 2 mean, ठीक है जी। 3 median is equal to mode plus 2 mean. ना हम इसको चेक करते हैं कि क्या ये ट्रू है, राइट। तो हमारे पास अभी हमने जैसे निकाला क्वेश्चन और उसके अंदर हमें पता है कि मीन MODE MEDIAN तीनों 25 आए, तो हम चेक करके देख लेते हैं। इंटू 25, mode is 25 plus 2 into 25 कितना हो गया, 25 थ्री द 75, और ये हो जाएगा 25 प्लस 25 टू द 50, 50 और 25 कितना हो गया 75, ये भी 75, तो देयरफॉर एल एच एस जो है It is equal to R H S. ठीक है जी, left hand side right hand side के इक्वल है, तो इसका मतलब एम्पिरिकल रिलेशनशिप होल्ड करता है। नाउ ये क्वेश्चन किस तरह से आ सकता है भाई, आपको एक दो दोनों में से दो चीज, मतलब तीन में से कोई दो चीज दी हो और तीसरी चीज निकालनी हो तो आप ये एम्पिरिकल रिलेशन लगा के निकाल सकते हो। I hope आपको ये चीज क्लियर होगी होगी STATISTICS की। अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम है तो आप मुझे ज़रूर अपना कमेंट बॉक्स में लिखें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो इसको सब्सक्राइब कर दें, ताकि जैसे ही आपको नई वीडियो आती है वो सीधा आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। All the best, good luck.